राम राम वालों को भाई जीतू और वालों का स्वागत है इस सोलो पॉडकास्ट में। वालों को आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कि FL Studio क्यों मेरे को सबसे बढ़िया DAW लगता है और इस दुनिया में सबसे बढ़िया म्यूज़िक बनाने वाला software कौन सा है। तो देखो, बहुत सारे लोगों को तुमने भाई यूट्यूब पे सुना होगा, अरे FL Studio भी कोई software है क्या? अरे क्या घंटा बकवास software है एकदम। Pro Tools काम में लो भाई, Ableton Live काम में लो, तुम लॉजिक प्रो काम में लो, FL Studio भी कोई काम में लेने वाली चीज़ है क्या? लेकिन उसके बाद भी भाई मेरे को तो देखो FL Studio ही अच्छा लगता है। ऐसी बात नहीं है कि मैं शुरू से FL Studio काम में लिया, मैंने दूसरा कोई काम में लेने की कोशिश नहीं की। हाँ, स्टार्टिंग देखो मैंने की थी, मैंने बताया था एक बार, ये पॉडकास्ट है वैसे सोलो पॉडकास्ट, और इसकी नई सीरीज मैं चालू कर रहा हूँ कि जो पॉडकास्ट है उसमें बातचीत करेंगे बैठ कर यूँ ही आराम से अलग अलग टॉपिक पे, जिसपे आज टॉपिक है कौन सा DAW मुझे अच्छा लगता है, क्यों लगता है, तो मुझे FL Studio अच्छा लगता है, क्यों लगता है वो बता रहा हूँ मैं। देखो स्टार्ट मैंने जब किया था ना, स्टार्ट मैंने किया था लिनक्स मल्टीमीडिया स्टूडियो से, एल, एल एम एम एस आता है, एक फ्री software आता है भाई। अब वो, वो मेरे को पता चला कि भाई इससे म्यूजिक बनती है, क्योंकि मैं रिसर्च कर रहा था उस टाइम पे। जब मैं भाई गाँव में रहा हूँ, तुमको पता नहीं पता तो बता देता हूँ, मैं गाँव में रहा हूँ, मुझे कुछ भी आइडिया नहीं था, किधर से कुछ आइडिया नहीं था कि म्यूजिक बनती कैसे है, software में बनती है या फिर कैसे बनती है, कैसे रिकॉर्ड होती है, कुछ भी नहीं पता था भाई। तो मैंने अपनी जीरो से एकदम रिसर्च खुद की। इंटरनेट यहाँ चलता नहीं था और कुछ यहाँ पे सुविधा थी नहीं, तो भाई मैं सोच रहा था, मैं सोच रहा था कि ये जो डुंग डुंग, अब मुझे तो ये भी नहीं पता था कि ये जो डुक चुक डुक चुक कहते हैं, इसको किक बोलते हैं, इसको स्नेयर बोलते हैं, इसको हाई बोलते हैं, भाई कुछ नहीं पता था, एकदम दिमाग से जीरो बटा सन्नाटा। मैं सोचता था भाई कि यार ये मतलब क्या है, ये मतलब ये डुक चुक डुक चुक जो आता है यार, ये आजकल जो म्यूजिक आ रही है, क्योंकि उससे पहले भाई हमने जो सुनी, हम तो देखो भजन सुनते थे गाँव में, है ना, तो भजन सुनते थे उसमें ढोलक वोलक बजती, मजीरा बजता, लेकिन ये डुक चुक डुक चुक डीजे पे जो चीज़ बजती थी, डीजे उस टाइम पे आने लगे थे यहाँ पे, इतना अच्छा साउंड नहीं करते थे, लेकिन डीजे जो पिकअप के पीछे डीजे लगा के वो सब चीज़ें चलने लगी थी। तो मैं सुनता भाई ये डुक चुक डुक चुक डुक चुक ये क्या है भाई, ये डुक डुक क्या है, ये इसको क्या बोलते हैं भाई, ये कैसे बनाया जाता है भाई, मेरे को बनाना भाई बहुत अच्छा लग रहा है मेरे को। तो उस टाइम से मेरे कीड़ा जगह, तो मैंने खोजना शुरू किया कि भाई कौन सी चीज़ से मैं ये बना सकता हूँ। तो मैंने देखा भाई कि software होते हैं, इसके कोई ऐसे सर्च किया, जब इंटरनेट बहुत धीरे से टू जी था और वो भी नहीं चलता था, रिचार्ज बहुत महंगा था, तो किस जैसे भाई कहीं पे इंटरनेट मिल जाता वहाँ पे सर्च वर्च करके मैंने देखा कि क्या चक्कर है, कैसे होता है ये, कैसे करना है ये सारा मैंने सर्च किया। तो मुझे पता चला भाई एक software आता है लिनक्स मल्टीमीडिया स्टूडियो, वो लो उसमें करो। अब भाई हुआ ये कि देखो मैंने जो पहले फाइलें बनाई थी ना, जो स्टार्टिंग के मेरे प्रोजेक्ट है वो डिलीट हो गए, क्योंकि मेरे कंप्यूटर कंप्यूटर की हार्ड ड्राइव क्रैश हो गई थी इस तरीके से। नहीं तो मैं तुमको सुनाता, तुम खुद सुन के, तुम खुद सुन के बोलते कि भाई क्या बनाया ये, मतलब क्या, क्या कचरा बना दिया भाई, ये क्या हंग दिया यहाँ पे। तो भाई ऐसी चीजें बनी थी स्टार्ट में। तो लिनक्स मल्टीमीडिया स्टूडियो से मैंने बनाया। उसके बाद में उस टाइम हनी सिंह जो है उसका, हनी सिंह अपने पीक पे पहुंच रहा था, ब्राउन रंग मैंने गाना सुना तो मैंने, मैं फैन हो गया भाई हनी सिंह का। तो देखो स्टार्टिंग जो मैंने की ना, वो मैंने इसलिए नहीं की कि मुझे Music Producer बनना था, नहीं, मुझे रैपर बनना था भाई। हनी सिंह के गाने सुन के मुझे लगा भाई मैं भी रैपर बनूंगा, तो हनी सिंह मेरा गुरु है भाई। देखो मैं सबसे बताता हूँ, हनी सिंह जो है वो है मेरा गुरु। अभी मैंने ब्राउन रंग सुना तो उसके बाद भाई बहुत छोटा था मैं उस टाइम, मेरे को कुछ पता नहीं था क्या रिकॉर्ड होगा कैसे होगा।
तो मैंने क्या किया, मेरे पास एक मोबाइल था जो मैंने किसी से लिया था, जो विदेश से लेके आया था, नोकिया एन एटी टू। और उस मोबाइल में भाई मैं वॉइस रिकॉर्ड करता था अपनी, है ना, इधर बीट चलती थी। ओडासिटी software का मुझे पता चला कि इसमें रिकॉर्ड कर सकते हैं। एल एम एम एस में मुझे पता नहीं था रिकॉर्ड कैसे होता है। ओडासिटी में रिकॉर्ड करना स्टार्ट किया तो अब माइक्रोफोन नहीं था भाई। तो मैं क्या करता था कि उसमें बीट चलाता था यूट्यूब से डाउनलोड करके, और बीट भी इतनी घटिया यूट्यूब पे आती थी पहले, इतनी मिलती भी नहीं थी, डाउनलोड होने में बहुत टाइम लगता। और फिर उधर तो वो बीट चल रही है, मेरे कानों में ईयरफोन लग रहे हैं, छोटे मोटे ईयरफोन जो मेरे को मिल गए, और इधर मैं उस नोकिया वाले में गाने के लग रहा हूँ, ठीक है। और फिर उसको गा के उस फाइल को फिर मैं ओडासिटी में डालता था, और फिर ओडासिटी में डाल के फिर उसको एडिट करके डालता। जितने बार जितने टेक लेता उतने रिकॉर्ड करता मोबाइल में, उसको फिर मैं डालता ओडासिटी में। तो फिर ऐसे मैंने दूसरा software काम में लिया ओडासिटी। उसके बाद मुझे लग रहा था यार ओडासिटी में कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम है भाई, हो नहीं पा रहा, इतना अच्छी तरीके से काम चल रहा नहीं है, क्या करे, क्या नई चीज़ क्या लेकर आए। तो फिर मैंने सोचा भाई सर्च करना पड़ेगा। तो मैंने बहुत खोजबीन की, तो मुझे पता चला FL Studio नाम का भी कोई software आता है। तो मैंने भाई उसको डाउनलोड किया FL Studio उस टाइम पे। और तुम्हें पता है स्टार्टिंग में पैसे देके कौन डाउनलोड करता है, कोई नहीं करता, मैंने भी नहीं किया। तो भाई फिर मैंने उसको काम लेना स्टार्ट किया, बहुत पहले की बात है। अब मुझे पता नहीं भाई ये काम में कैसे आता है, क्या चीज़ है, कैसे काम में ले, क्या दबाएं, बहुत सारे उसमें बटन ही बटन भाई। तो कई साल तो मैंने इसमें गुजार दी कि ये चलता कैसे है, ये क्या होता है, मुझे कई चीज़ें तो समझ में नहीं आई। तो मैंने बहुत सारी वीडियो देखी, उस टाइम वीडियो भाई बहुत कम आती थी यूट्यूब पे भी। आजकल तो तुम्हारे पास तो इतनी चीज़ें भाई, तुम कहीं भी कुछ भी सीख सकते हो। तो मैंने अंग्रेजों की जो वीडियो देखी, अब उसमें अंग्रेजी समझ में नहीं आती भाई, गाँव के आदमी अंग्रेजी नहीं समझ में आती, और उस टाइम पे पढ़ रहे थे, कॉलेज में थे, स्कूल में थे, पता नहीं। तो अब उसको समझने लगा भाई, मैंने अंग्रेजी सीखी music production के चक्कर में, क्योंकि मैं उन वीडियो को देखता था जो मुझे समझ में नहीं आती थी, लेकिन फिर भी मैं देखता था क्योंकि मुझे सीखना था, और उसकी वजह से मैं अंग्रेजी और सीख गया समझना। तो वो मुझे समझ में आने लगे। फिर धीरे धीरे मैंने बहुत बहुत वीडियो देखी भाई, तुमको नहीं पता चलेगा भाई मैंने कितनी, कितने पापड़ बेले हैं इस चीज़ के लिए, बहुत बेले हैं। जितने पापड़ बेले उतना फल मुझे हालांकि नहीं मिला, उसके अनुपात में नहीं मिला। तो मैं फिर अंग्रेजी सीखने लग गया उसके साथ में कि चलो अंग्रेजी भी आने लगी। मेरे को पहले समझ में नहीं आती थी, फिर भी वीडियो देखता था मैं, देखता था वो क्या दबा रहा है, बस मैं वो देख देख के करता था। भाई तुमको सब कुछ मिल जाता है यार आज। मैं आज मैंने स्ट्रक्चर्ड कोर्स बनाया, तुमको तीन सौ चार सौ रुपये में कोर्स मिल रहा है, यूट्यूब पे भी इतनी सारी वीडियो है, किसी का भी देख सकते, तुमको हर कहीं मिल रहा है। मैं उस आदमी का वो क्या बोल रहा है मुझे नहीं समझ में आ रहा था, क्योंकि मैं गाँव से हूँ भाई, मेरे को बताया, मेरे को अंग्रेजी नहीं समझ में आती थी उस टाइम पे, आजकल तो आने लगे। तो उस टाइम पे मैं सिर्फ देखता था क्या दबा रहा है भाई, उस हिसाब से मैं भी दबा दबा के देखता था। तो मेरे को भाई बहुत टाइम लग गया, कोई गाइडेंस नहीं, कोई सपोर्ट नहीं, किसी को कुछ पता नहीं, कोई ऐसा आदमी नहीं जिसको इंटरेस्ट हो, मेरे, मेरे को जिसमें इंटरेस्ट हो उस चीज़ में किसी को इंटरेस्ट हो, कोई ऐसा आदमी नहीं, कोई ऐसा दोस्त नहीं, कोई परिवार वालों का कुछ सपोर्ट नहीं कि भाई ये क्या कर रहा है तू, क्या है, इससे क्या होगा, कुछ नहीं। तो मैंने भाई सीखा धीरे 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 FL Studio चलाना सीखा सीखा। बहुत परेशानी, बहुत परेशानी आई मुझे, बहुत ज़्यादा आई। कई साल तक मैं अपना माइक्रोफोन माइक्रोफोन नहीं खरीद पाया, क्योंकि मैं खुद नहीं सोच पा रहा था कि मैं अपने घर वालों को कैसे बोलूँ कि भाई ये एक ऐसी चीज़ आती है जिससे गाने रिकॉर्ड होते हैं, इस पर मुझे आठ दस हज़ार रुपये खर्च करने हैं, दे दो। वो मैं मांग ही नहीं पाया कभी, कभी नहीं मांग पाया मैं। फिर मैंने FL Studio में जो है गाने वाने बनाना इस स्टार्ट किया। फिर मेरी खुद की कमाई होना स्टार्ट, तब मैंने अपना माइक्रोफोन ये सब मंगाया। और उसके साथ जब मैं स्टार्टिंग में FL Studio काम में ले रहा था, उस टाइम पे मैंने एबल्टन और इन सब चीज़ों के बारे में सुना, तो मैंने वो भी डाउनलोड किया। लेकिन भाई एक बार FL Studio काम में लेता है ना आदमी, मुझे नहीं पता तुम्हारे को अच्छा लगता है नहीं लगता। मुझे FL Studio काम में लेने के बाद दूसरा कोई भी software काम में लेने की इच्छा कभी हुई नहीं, क्योंकि उसका जो यूजर इंटरफेस है भाई मुझे सबसे अच्छा FL Studio का लगता है। बाकी जो सब है ना वो ऐसे लगते हैं जैसे रंग नहीं है उनमें, बेरंगे, ऐसे कोई पुराने खंडर में घुस गए। बाकी software ऐसे लगते हैं। FL Studio में घुसते हैं तो ऐसा लगता है भाई ये बात एकदम नई नवेली बिल्डिंग में आया भाई साहब, फाइव जी बिल्डिंग है, सिक्स जी बिल्डिंग है ये तो। और आजकल FL Studio में जो अपडेट आ रही है भाई उसके बाद तो मतलब मुझे नहीं पता लोग कैसे भाई दूसरा software काम में ले लेते हैं। मुझे तो FL Studio बहुत अच्छा लगता है और जो भी मुझे काम करने हैं उसमें उसमें सारी फंक्शनलिटी मिलती है सारी। और अपडेट के बाद तो इतना अच्छा भाई जब मैंने स्टार्ट किया था लेना काम में तब FL Studio में बहुत कम सिस्टम हुआ करते थे। हो सकता है उस टाइम से लोगों की ये मान्यता बनी हो कि FL Studio अच्छा नहीं है, लेकिन आज की डेट में FL Studio इतना अपडेट हो चुका है भाई, इतना अपडेट हो चुका है। और दिखने में भाई जितना अच्छा FL Studio ना कोई और software नहीं है कोई भी। और मेरे को फंक्शनलिटी भी अच्छी लगती है भाई, मिक्सर हो चाहे चैनल रैक की बात हो चाहे स्टेप सिक्वेंसर की बात हो, भाई FL Studio में मतलब प्लगइन भी देखोगे बाय डिफॉल्ट स्टॉक प्लगइन जो है, हार्मर है, सकूरा है, ये भाई ईडीएम बनाने के लिए और बाकी चीजें बनाने के लिए कितने मस्त प्लगइन है। न्यूटन की बात कर लो, पिक्चर की बात कर लो, एक नंबर के भाई ग्रोस बीट एक नंबर का प्लगइन है। इतने अच्छे अच्छे प्लगइन, इतना अच्छा यूजर इंटरफेस। और भाई फिर उसके बाद लोग बोलते हो FL Studio अच्छा नहीं है, भाई बावड़ी बूच है सारे के सारे। FL Studio एक नंबर की चीज़ है भाई। तुम काम में कौन सा लेते हो सबसे पहले तो वो चीज़ है। और बाकी मेरी मेरी मानोगे तो मेरे को तो FL Studio अच्छा लगता है भाई, एकदम मस्त लगता है। तो फिर तो मैंने FL Studio काम में लेना स्टार्ट किया भाई बहुत, और फिर आ, मैं उस पर बनाने लगा। और फिर जब मेरा हो गया कि ऐसा कि हाँ भाई चलो अभी थोड़ा दुकान चलने लगी थोड़ी सी, तो फिर मैंने खरीदा FL Studio खरीदा भाई, देखो पैसे दिए मैंने। स्टार्टिंग में तो कोई नहीं देता, देखो कोई भी नहीं देता, सब कोई बड़ा प्रोड्यूसर है छोटा प्रोड्यूसर, स्टार्ट में कोई के पास पैसे नहीं होते भाई। इतने पैसे software पर खर्च करने की सोच ही नहीं सकते ना अपन यार, बाईस तेईस हज़ार पच्चीस हज़ार रुपये software के लिए यार मतलब। तो फिर जब कमाते हो तब तुमको लगता है कि हाँ चलो अब तो दे दे यार, इस, इसकी वजह से सब कुछ सीखे, इसकी वजह से ये कि आर्ट सीखे। तो फिर उसके बाद मैंने पैसे दिए, FL Studio खरीदा, और खरीदने के बाद तो लाइफ टाइम अपडेट मिलती है। मेरे पास जो है प्रोड्यूसर एडिशन FL Studio का, आ, मैंने ऑल प्लगइन एडिशन, प्रोड्यूसर नहीं सिग्नेचर एडिशन है, सिग्नेचर सॉरी, प्रोड्यूसर स्टार्ट वाला होता है, सिग्नेचर बीच वाला, और ऑल प्लगइन सबसे बड़ा वाला। तो मैंने सिग्नेचर एडिशन लिया हुआ है और फिर मैंने FL Studio में सारा काम किया। और आज मैं FL Studio काम लेता हूँ, मुझे और कुछ भाई काम में लेने का मन नहीं करता बिल्कुल भी, एक परसेंट भी मुझे कोई दूसरा software काम में मैं ले ही नहीं सकता। FL Studio से एकदम इंगेजमेंट हो चुकी है मेरी, मतलब नहीं FL Studio के अलावा कुछ भी नहीं भाई ना, छोड़ के। और भाई तुम्हारे भाई ने इतनी इतनी इतने इतनी मेहनत की ना भाई, तुम्हारे भाई ने इतनी जो है वो देखी है ना भाई, मतलब तुम लोगों को लगता होगा कि यार मतलब यार तुम सिखा रहे नहीं हो हमको, हम यार इतने इतने कष्ट में हमको नहीं पता। भाई तुम बहुत अच्छी जगह पे हो आज की डेट में, बहुत अच्छी जगह पे हो। तुम्हारे पास इतने रिसोर्सेज है ना, तुम चाहो जो कर सकते हो भाई, तुम चाहो जो कर सकते हो। मेरे टाइम पे कुछ नहीं था भाई, कुछ भी नहीं था, और मैंने कैसे सीखा भाई मैं जानता हूँ, इसलिए मैंने कोर्स बनाया, इसलिए मैंने यूट्यूब चैनल बनाया, क्योंकि मुझे बहुत बहुत ज़्यादा परेशानी हुई थी भाई, बहुत ज़्यादा। मुझे पता नहीं था चीज़ें होती कैसे, क्या होता क्या नहीं होता। आज मैंने स्ट्रक्चर्ड बनाया सब चीज़ों को। कोर्स में भी तुम जाके देखोगे तो कोर्स में भी तुमको सब कुछ समझ में आएगा स्ट्रक्चर्ड वे में, पर मेरे टाइम पे मुझे पता ही नहीं था यार करना क्या है, अंधेरे में था, और मेरा ना ही कोई साथी था ना ही कोई संगी था, आज भी नहीं है।
आज भी नहीं है। आज भी मैं अकेला करता हूँ सब कुछ, चाहे आ, मेरे गानों की वीडियो बनाना तक भी अकेला ही किया मैंने, उसके लिए भी मेरे को पता नहीं ना, क्योंकि भाई मैं गाँव में रहा हूँ अधिकतर, और आज मैं यूट्यूब से तुम सब लोगों के साथ जुड़ चुका हूँ, तो ये बहुत बड़ी मेरी किस्मत है। लेकिन उसके बाद भी गाँव में हूँ मैं आज भी, मुझे नहीं पता भाई कौन वीडियो बनाता है, कौन म्यूजिक वीडियो कौन शूट करता है, कहाँ करता है, हमको नहीं पता भाई। हम हमारे दोस्तों को पकड़ाते हैं भाई कर लो तुम हमारी कर लो। कई भाई बोलते हैं कि भाई तुम्हारे गाने अच्छे हैं लेकिन तुम वीडियो अच्छी बनाएगा, भाई मुझे पता नहीं ना कौन बनाता है वीडियो। मैं, मैंने कभी कॉन्टेक्ट, मैं अकेला हूँ भाई, अकेला काम करता हूँ मैं, एकदम अकेला, लोन इंडिपेंडेंट। मेरे, मेरे को लगता नहीं मेरे से इंडिपेंडेंट कोई होगा। जो शहर में है उनको इंडिपेंडेंट बोल भी सकते हो, नहीं भी बोल सकते, क्योंकि उनके पास रिसोर्सेज होते हैं, उनको पता होता है भाई यहाँ पे ये काम होता है, वहाँ पे वो काम होता है। मेरे जैसे जो ऐसे गाँव में रह रहे हैं जहाँ पे दूर दूर तक कोई नहीं है भाई, दूर दूर तक कोई नहीं है, इस, इस फील्ड से लिंक कोई भी नहीं है, और वहाँ पे काम कर रहे हैं, यूट्यूब पे आ रहे हैं और बहुत लोगों को टक्कर भी दे रहे हैं भाई तुम्हारी जो है दया से, तुम्हारी, तुम सब लोगों के प्यार से। जो शहरों में बैठे हैं, कहाँ मेरे जैसा गाँव में बैठा हुआ आदमी, कहाँ उसका नाम होना था यूट्यूब पे Jeetu Beats, कहाँ कोई प्रोड्यूसर में कोई जानता है यार, इस छोटे से गाँव में बैठा हुआ आदमी अगर यूट्यूब पे भारत के प्रोड्यूसर्स की कम्युनिटी में एक टॉप नाम पे आ सकता है, तो भाई वो तुम लोगों की वजह से, तुम लोगों के प्यार की वजह से। और इसलिए भाई जनता जो करेगी कुछ भी हो सकता है, चाहे तुम कहीं भी रह रहे हो, तुम कुछ भी कर रहे हो, तुम कुछ भी हो सकता है, तुम गाना बना रहे हो, तुम म्यूजिक बना रहे हो, प्रोड्यूसर हो, कुछ भी हो, जनता सपोर्ट करेगी भाई, कुछ भी होता है हमेशा। अब ये मेरे से अच्छा कोई एग्जाम्पल नहीं है इसका। मैंने तुम्हारा गाँव भी दिखाया था मेरा ब्लॉग में कैसा, बहुत छोटा गाँव है भाई और इंडिपेंडेंट। तो भाई लोग ये थी वीडियो आज की पॉडकास्ट, और इस तरह के पॉडकास्ट और भी लेके आऊँ नहीं लेके आऊँ मैं बताना कमेंट करके, बातें करेंगे कई पॉइंट पे, कई टॉपिक पे, क्योंकि भाई हूँ तो मैं भी आदमी, कंटेंट बनाना और चलो गाने बनाना, हर चीज़ बनाना अलग है, लेकिन तुम लोगों के साथ बात करना, तुम लोगों से कनेक्ट होना, तुम मेरे सब्सक्राइबर नहीं हो भाई, मेरी फैमिली हो। गांव से मेरे जैसा आदमी अगर यूट्यूब पे इतने सब्सक्राइबर और इतना एक, एक रिकॉग्निशन पा सकता है, जिसको भाई भाई करके सब बोलते हो तुम, मुझे बहुत अच्छा लगता है भाई। मुझे नहीं, मैंने कभी सोचा नहीं था ऐसा मिलेगा मुझे, और पता नहीं भगवान आगे मुझे और क्या क्या दिलाएगा, जो भी दिलाएगा भाई तुम्हारी सबके प्यार से मिलेगा और भगवान की कृपा से मिलेगा। तो भाई लोग आज की वीडियो में इतना ही, जैसा मैं कहता हूँ बीट बनाते रहो और मजे करते रहो। चलता हूँ।